मेरा नाम है पुष्पेंद्र। आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्टडी 16। स्टडी 16 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय दंड संहिता के कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की, जो कि धारा 76 से लेकर धारा 106 से संबंधित हैं। ये हमारी IPC की test series है। ये MP civil judge, MP adpo के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, लाइक करें। देखते हैं आज का पहला प्रश्न। वासुदेव वर्सेस पेप्सू राज्य AIR 1956 सुप्रीम कोर्ट एक निर्देशक, निर्देशक वाद है। बाल कृत्य पर, पागलपन पर, मद्यपान पर, ऑल ऑफ दी एबव। इसका सही आंसर है सी, मद्यपान पर, इंटॉक्सिकेशन। वासुदेव वर्सेस पेप्सू राज्य का वाद भारतीय दंड संहिता की धारा 86 में वर्णित ऐच्छिक मत्तता से संबंधित प्रमुख वाद है। देखते हैं अगला प्रश्न। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए, विकृत रुग्णता के कारण विकृत चित्त हुआ व्यक्ति आपराधिक दायित्व से छूट प्राप्त होता है यदि कृत्य मस्तिष्कीय विकृति के प्रभाव के अंतर्गत कारित किया गया हो। बी, प्रतिरक्षा के रूप में उप-, उपलब्ध हो के लिए मत्तता ऐसी मात्रा था विस्तार की होनी चाहिए जो अभियुक्त को व्यवहार्यता एक स्वचालित यंत्र बना दे। सी, स्वैच्छिक मत्तता ज्ञान के लिए एक प्रतिहेतु है। डी, हत्या एवं मृत्यु से दंडनीय अपराधों को अपराधों को छोड़कर व्यवस्था एक क्षम्य प्रतिरक्षा है यदि कार्य तत्काल मृत्यु के भय के अंतर्गत किया गया हो। इसका सही आंसर है सी, स्वैच्छिक मत्तता ज्ञान के लिए एक प्रतिहेतु है। Voluntary drunkenness is an excuse for knowledge. देखते हैं इसकी व्याख्या। भारतीय दंड संहिता की धारा 86 में स्वैच्छिक मत्तता के बारे में प्रावधान किया गया है। ऐच्छिक मत्तता केवल आशय के संबंध में ही बचाव है, अतः उन प्रकरणों में जिनमें अपराध को पूर्ण होने के लिए आवश्यक ज्ञान का होना आवश्यक है, ऐच्छिक मत्तता पूर्वक बचाव है, परंतु स्वैच्छिक मत्तता उन अपराधों के लिए बचाव साबित नहीं होती जिनमें अपराध से अलग मात्र ज्ञान आवश्यक है। देखते हैं अगला प्रश्न, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा स्वैच्छिक मदिरापान से संबंधित है? Which section of Indian Penal Code deals with voluntary intoxication? A धारा चौरासी, बी धारा पचासी, सी धारा छियासी, डी धारा सतासी। इसका सही आंसर है सी धारा छियासी। भारतीय दंड संहिता की धारा छियासी स्वैच्छिक मदिरापान से संबंधित है। भारतीय दंड संहिता की धारा छियासी के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा जो मत्तता में है किया गया अपराध जिसमें विशेष आशय या ज्ञान होना अपेक्षित है। धारा चौरासी में विकृत चित्त व्यक्ति का कार्य, धारा पचासी में ऐसे व्यक्ति का कार्य जो अपनी इच्छा के विरुद्ध मत्तता में होने के कारण निर्णय पर पहुँचने में असमर्थ है। धारा सतासी में सम्मति से किया गया कार्य जिससे मृत्यु या घोर उपहति कारित करने का आशय ना हो और ना उसकी संभाव्यता का ज्ञान हो से संबंधित है। देखते हैं अगला प्रश्न, the maxim voluntary non fit injuria has been incorporated in which section of the Indian Penal Code? सूत्र सहमति से कारित क्षति को क्षति नहीं कहते हैं भारतीय दंड संहिता की किस धारा में समाविष्ट है? धारा सतासी, धारा नब्बे, धारा बानवे, उपर्युक्त किसी में नहीं। इसका सही आंसर ए धारा सतासी। भारतीय दंड सहमति का सिद्धांत भारतीय दंड संहिता की धारा सतासी में उपबंधित है। धारा सतासी का सिद्धांत जो कि एक रोमन विधि के एक विख्यात सूत्र पर आधारित है, मैक्सिस पर आधारित है। स्वेच्छा से किए गए कार्य के लिए क्षति प्राप्त नहीं होती है, वॉलेंट्री नॉट फिट इंजूरी इंजूरिया। यह टॉर्ट में भी आप सभी ने पढ़ा होगा।
देखते हैं अगला प्रश्न। भारतीय दंड संहिता 1860 के अंतर्गत सहमति का बचाव निम्न में, निम्न किस में उपलब्ध नहीं है? अंडर इंडियन पीनल कोड 1860 the defence of consent is not available in case of मृत्यु कारित करने की सहमति, घोर उपहति कारित करने की सहमति, सी ए एंड बी दोनों, उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है सी, ए और बी दोनों। सहमति का बचाव मृत्यु कारित करने की सहमति और घोर उपहति उपहति कारित करने की सहमति में उपलब्ध नहीं है। देखते हैं इसकी व्याख्या। भारतीय दंड संहिता की धारा सतासी प्रावधान करती है कि संप सम्मति से किया गया कार्य जिससे मृत्यु या घोर उपहति कारित करने का आशय ना हो और ना उसकी संभाव्यता का ज्ञान हो, अपराध नहीं है। देखते हैं अगला प्रश्न। भारतीय दंड संहिता की धारा सतासी किस विधिक सूक्ति पर आधारित है? Section 87 of IPC is based on the legal maxim of de minimis non curat lex, voluntary non fit injuria, actus non facit reus, nisi mens sit rea, doli incapax. इसका सही आंसर है B, voluntary not fit injuria. भारतीय दंड संहिता की धारा सतासी विधिक सूक्ति वॉलेंट्री not non fit injuria पर आधारित है। इस धारा में प्रावधान किया गया है कि सम्मति से किया गया कोई कार्य जिससे मृत्यु या घोर उपहति कारित करने का आशय ना हो, अपराध नहीं है। आ और बा मनोरंजन के लिए एक दूसरे से कुश्ती के लिए के खेल को सहमत होते हैं। खेल के समय बा को चोट लग जाती है। क्या आ स्वेच्छापूर्वक चोट पहुंचाने के अपराध का उत्तरदायी है? आ हमले के लिए उत्तरदायी है। आ ने कोई अपराध नहीं किया। आ को प्रतिकर बा को देना पड़ेगा। इसका सही आंसर है C, A has committed no offence. आ ने कोई अपराध नहीं किया। प्रस्तुत समस्या भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा सतासी पर आधारित है। धारा सतासी के अनुसार सहमति से किया गया कार्य जिससे मृत्यु या घोर उपहति कारित करने का आशय या ज्ञान ना हो तो कोई अपराध नहीं है। कुश्ती, मनोरंजन, खेल इत्यादि के मामले में सहमति से किसी को क्षति होती है तो वह किसी अपराध का दोषी नहीं है। आ ने कोई अपराध नहीं किया। देखते हैं अगला प्रश्न।
आ एक स्कूल अध्यापक अनुशासन बनाए रखने के लिए ग्यारह वर्ष के छात्र को साधारण दंड देता है। ए भारतीय आ भारतीय दंड संहिता की धारा नवासी की प्रतिरक्षा ले सकता है। आ साधारण उपपत्ति का दोषी है। आ भारतीय दंड संहिता की धारा अठासी की प्रतिरक्षा ले सकता है। आ आपराधिक बल प्रयोग करने का दोषी है। इसका सही आंसर है ए, धारा नवासी का संरक्षण ले सकता है। भारतीय दंड संहिता की धारा नवासी के अनुसार संरक्षक द्वारा या उसकी सम्मति से शिशु बारह वर्ष से कम या उन्मत्त व्यक्ति के फायदे के लिए सद्भाव पूर्वक किया गया कार्य अपराध नहीं है, इसलिए आ भारतीय दंड संहिता की धारा नवासी का बचाव प्रतिरक्षा में ले सकता है। देखते हैं अगला प्रश्न, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में सद्भाव शब्दों को उपयोग में नहीं लाया गया है? सेक्शन नब्बे, सेक्शन नवासी, सेक्शन बानवे, सेक्शन तिरानवे। इसका सही आंसर है ए सेक्शन नब्बे। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा नब्बे में सम्मति शब्द को परिभाषित किया गया है, जिसमें सद्भाव शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, जबकि धारा नवासी, धारा बानवे तथा तिरानवे में सद्भाव शब्द का प्रयोग किया गया है, जो कि इस प्रकार है। धारा नवासी संरक्षक द्वारा या उसकी सहमति से सम्मति से शिशु या उन्मत्त व्यक्ति के फायदे के लिए सद्भाव पूर्वक किया गया कार्य। धारा बानवे सम्मति के बिना किसी व्यक्ति के फायदे के लिए सद्भाव पूर्वक किया गया कार्य। धारा तिरानवे सद्भाव पूर्वक दी गई संसूचना। देखते हैं अगला प्रश्न, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा उन शर्तों का वर्णन करती है जिनमें प्राप्त की गई सहमति को स्वतंत्र सहमति नहीं माना जाता है? सेक्शन नब्बे, सेक्शन बानवे, सेक्शन नवासी, सेक्शन सतासी। इसका सही आंसर है ए सेक्शन नब्बे।
भारतीय दंड संहिता की धारा नब्बे में उन शर्तों का वर्णन किया गया है जिसमें प्राप्त की गई सहमति स्वतंत्र सहमति नहीं मानी जाती है। धारा नब्बे के अनुसार निम्नलिखित मामलों में दी गई सहमति स्वतंत्र सहमति नहीं है। अपहानि के भय में दी गई सहमति, तथ्य के भ्रम के अंतर्गत दी गई सहमति, बारह वर्ष से कम आयु के शिशु द्वारा दी गई सहमति, विकृत चित्त व्यक्ति द्वारा दी गई सहमति, मत व्यक्ति मत व्यक्ति द्वारा दी गई सहमति। देखते हैं अगला प्रश्न। या को एक बाघ उठा ले जाता है, यह जानते हुए कि संभाव्य है कि गोली लगने से यह मर जाए, किंतु या का वध करने का आशय न रखते हुए और सद्भावना पूर्वक या के फायदे के आशय से का उस बाघ पर गोली चला देता है। का की गोली से या को मृत्युकारक घाव हो जाता है। का दोषी है। यह प्रश्न हम अपने पिछले पार्ट में भी देख चुके हैं। ए हत्या का, बी आपराधिक मानव वध का, मानव वध जो हत्या नहीं है, सी दुर्घटना के द्वारा मृत्यु कारित करना, कोई अपराध नहीं। इसका सही आंसर है डी कोई अपराध नहीं। यहाँ पर का किसी अपराध का दोषी नहीं होगा क्योंकि का का आशय आपराधिक नहीं है, बल्कि उसका आशय बाघ को मारकर सा को बचाना है। यह धारा बानवे का दृष्टांत है। देखते हैं अगला प्रश्न। का एक शल्य चिकित्सक यह देखता है कि एक शिशु की ऐसी दुर्घटना हो गई है जिसका प्राणांतक साबित होना संभाव्य है। यदि शल्य कर्म तुरंत न कर दिया जाए, इतना समय नहीं है कि उस शिशु के संरक्षक से आवेदन किया जा सके। का सद्भाव पूर्वक शिशु के फायदे का आशय रखते हुए शिशु के अन्यथा अनुनय करने पर भी शल्य कर्म करता है। शिशु की मृत्यु हो जाती है। का ने अपराध किया है? आपराधिक मानव वध का, हत्या का, हत्या करने का प्रयत्न, अपराध नहीं। इसका सही आंसर है डी कोई अपराध नहीं।
भारतीय प्रश्नगत समस्या भारतीय दंड संहिता की धारा बानवे के दृष्टांत गा पर आधारित है। धारा बानवे के आवश्यक तत्व निम्न इस प्रकार हैं। कार्य एक व्यक्ति के फायदे के अनुसार कार्य युक्ति संगत हो। कार्य सद्भावपूर्वक किया गया हो। मामले की परिस्थितियों के अनुसार कार्य युक्ति संगत हो। कार्य बिना उसकी सहमति के या उसके बदले किसी अन्य व्यक्ति की सहमति के बिना किया गया हो। धारा बानवे के कुछ अपवाद हैं। साशय मृत्यु कारित करना, कोई ऐसा कार्य करना जिससे कर्ता जानता था कि मृत्यु हो सकती है, निम्न के अतिरिक्त किसी अन्य प्रयोजन के लिए मृत्यु या गंभीर चोट को अपवर्जित करने या खा किसी घातक व्यक्ति या व्याधि के उपचार के लिए। थर्ड, मृत्यु या चोट को अपवर्जित करने के अतिरिक्त अन्य किसी उद्देश्य हेतु स्वेच्छापूर्वक कपट करना या चोट कारित करने का प्रयास करना, उपरोक्त तीनों को दुष्प्रेरित करना। देखते हैं आज का अगला प्रश्न। भारतीय दंड संहिता या को एक बाघ उठाकर ले जाता है। ये क्वेश्चन हम पहले देख चुके हैं, इसीलिए इसको हम नहीं देखेंगे। हम अगला प्रश्न देखेंगे। निम्न पर विचार कीजिए। Read the following. The maxim actus mei arbitro factus non sat means acts finds application in section 94 of IPC. मेरे द्वारा मेरी इच्छा के विरुद्ध किया गया कार्य मेरा नहीं है, सिद्धांत ने भारतीय दंड संहिता की धारा चौरानवे में स्थान पाया है। The maxim domi de minimis non curat lex has been incorporated in section 95 of IPC of the above. विधि तुच्छ कार्यों पर ध्यान नहीं देती है का सिद्धांत भारतीय दंड संहिता की धारा चौरानवे में निगमित है। उपरोक्त में एक सही है किंतु सेकंड गलत है, एक सही है किंतु एक गलत है किंतु दूसरा सही है। ए तथा एक तथा दो दोनों सही हैं।
एक तथा दो दोनों सही हैं, एक तथा दो दोनों गलत हैं। इसका सही आंसर है सी, अतः दोनों कथन सत्य हैं। धारा चौरानवे में वह कार्य जिसको करने के लिए कोई व्यक्ति धमकियों द्वारा विवश किया गया हो के बारे में प्रावधान किया गया है, जो मेरी, मेरे द्वारा मेरी इच्छा के विरुद्ध किया गया कार्य मेरा नहीं है के सिद्धांत पर आधारित है। जबकि धारा पंचानवे तुच्छ अपहानिकारक करने वाले कार्य के बारे में प्रावधान किया गया है, जो इस सिद्धांत पर आधारित है कि विधि तुच्छ कार्यों पर ध्यान नहीं देती, अतः दोनों कथन सत्य हैं। देखते हैं अगला प्रश्न। भारतीय दंड संहिता का कौन कौन सा उपबंध विधि तुच्छ कार्यों पर ध्यान नहीं देती के सिद्धांत पर आधारित है? ए धारा बानवे, बी धारा तिरानवे, सी धारा चौरानवे, डी धारा पंचानवे। इसका सही आंसर है डी धारा पंचानवे। भारतीय दंड संहिता की धारा पंचानवे डी मिनिमस नॉन क्यूरेट लेक्स अर्थात विधि तुच्छ बातों पर ध्यान नहीं देती के सिद्धांत पर आधारित है। धारा पंचानवे के अनुसार तुच्छ अपहानिकारक करने वाला अपराध एक ऐसा अपराध है कि मामूली समझ और स्वभाव वाला व्यक्ति उसकी शिकायत नहीं करेगा। तिरानवे सद्भाव पूर्वक दी गई संसूचना। धारा बानवे सहमति के बिना किसी व्यक्ति के फायदे के लिए सद्भाव पूर्वक किया गया कार्य। जबकि धारा चौरानवे वह कार्य जिसको करने के लिए कोई व्यक्ति धमकियों के द्वारा विवश किया जाता है। यह सिद्धांत है मेरा कार्य मेरी इच्छा के विरुद्ध किया गया है तो वह मेरा कार्य नहीं है। देखते हैं अगला प्रश्न। ए ने बी को बी की माचिस उठाकर अपनी सिगरेट जला ली। बी ने अपनी माचिस की चोरी का आरोप ए पर लगाया। इन परिस्थितियों में निम्नलिखित में से किस सूत्र की सहायता से ए अपना बचाव ले सकता है? नॉन कंपोज मेंटेस, डोली इनकैपेक्स, de minimis non curat lex, ignorantia juris non excusat। इसका सही आंसर है सी, जो डिमिनिमस नॉन क्यूरेट लेक्स, जो कि धारा पंचानवे से संबंधित है।
देखते हैं इसका वो व्याख्या। डिमिनिमस नॉन क्यूरेट लेक्स का सिद्धांत भारतीय दंड संहिता की धारा पंचानवे में उपबंधित है, जिसका अर्थ है विधि तुच्छ कार्यों पर ध्यान नहीं देती। धारा पंचानवे के अनुसार कोई बात इस कारण अपराध नहीं है कि उस उससे कोई अपहानि कारित होती है या कारित की जानी आशित है या कारित होने की संभाव्यता ज्ञात है, यदि वह इतनी तुच्छ है कि मामूली समझ और स्वभाव वाला कोई व्यक्ति उसकी शिकायत न करेगा। अतः ये इस सूत्र की सहायता से अपना बचाव कर सकता है। तिहत्तर, तुच्छ अपहानि कारित करने वाला कार्य एक अपराध है, अपराध नहीं है, अपराध नहीं है यदि वह इतनी तुच्छ है कि मामूली समझ और स्वभाव वाला व्यक्ति कोई शिकायत कोई शिकायत नहीं करेगा, कोई शिकायत नहीं करेगा, कोई शिकायत नहीं करेगा। डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है सी, अपराध नहीं है यदि वह इत, इतनी तुच्छ है कि मामूली समझ और स्वभाव वाला कोई व्यक्ति शिकायत ना करे। सी, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा पंचानवे के अनुसार कोई बात इस कारण से अपराध नहीं है कि उससे कोई अपहानि कारित होती है या कारित की जानी आशित है या कारित होने का संभाव्यता शांत है, यदि वह इतनी तुच्छ है कि मामूली समझ और स्वभाव वाला कोई व्यक्ति उसकी शिकायत नहीं करेगा। लेटिन मैक्स सूक्ति डी मिनिमस नॉन क्यूरेट लेक्स अर्थात law does not takes care of क्या है ट्रीफाइल। विधि तुच्छ बातों पर ध्यान नहीं देती है पर यह आधारित धारा है। देखते हैं अगला प्रश्न, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा विधि तुच्छ बातों को ध्यान में नहीं लेती है? डी मिनिमस नॉन क्यूरेट लेक्स के सिद्धांत पर आधारित है। धारा इक्यानवे, धारा बानवे, धारा चौरानवे और धारा पंचानवे। इसका सही आंसर है डी धारा पंचानवे। De minimis non curat lex का सिद्धांत भारतीय दंड संहिता की धारा पंचानवे में समाविष्ट है, जिसका अर्थ है कि विधि तुच्छ बातों पर ध्यान नहीं देती, छोटी मोटी बातों पर।
देखते हैं अगला प्रश्न, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा विधि तुच्छ बातों को ध्यान में नहीं लेती? De minimis non curat lex के सिद्धांत पर आधारित है। धारा इक्यानवे, धारा बानवे, धारा तेरह चौरानवे, धारा पंचानवे। इसका सही आंसर है डी धारा पंचानवे। धारा पंचानवे इस सिद्धांत पर आधारित है कि विधि तुच्छ बातों को ध्यान में नहीं लेती। De minimis non curat lex. Video देखने के लिए धन्यवाद। इसका अगला पार्ट हम कल देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।